हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। आज बात करने वाले हैं Bsc 2nd year के लिए बॉटनी का 3rd Paper है। 2021 के Improvement Exam और बैक पेपर एग्जाम की बात करने वाले हैं। यहाँ 2021 के लिए जो भी छात्र के Mcq क्वेश्चन है, मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ रहे हैं, उनके लिए हमने पीडीएफ बना के डाल रखी है। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ बात करने वाले हैं हम आज रिटन एग्जाम की बात करेंगे Bsc 2nd year जो इंप्रूवमेंट होने वाला है अभी दिसंबर में, तो उन छात्रों के लिए ये जिसका हुआ है या होगा भी, ठीक है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी से क्यों ना आए। आप इन क्वेश्चनों को याद करके मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको 85% यहाँ से देखने को मिलेगा। मैं आपसे वादा करता हूँ फेल नहीं होने दूंगा। लेकिन हाँ, उन छात्रों से सभी से कहना चाहूँगा कि वो एक बार याद रखें, इस बात को कान खोल के सुन ले कि कॉपी को पूरा भर के आना, पहले वो लिखना, पहले वो याद करना जो आपको याद हो, पहले वो लिखना है कॉपी में जो आपको याद हो। मतलब कि पहले लॉन्ग क्वेश्चन करना है जो याद है, उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन करना है जो याद है, उसके बाद जो याद नहीं उसको छोड़ दो, चाहे वो चौथा हो पांचवा हो, छोड़ना है छोड़ना है, ठीक है। जो पहले जो याद है वही करना है, चाहे वो पहला याद हो या फिर चौथा याद हो। चौथा लॉन्ग में याद है तो चौथा पहले करो, कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई जगह छोड़ दो, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। आपको अच्छे तरीके से तैयारी करनी है। तो पहला देखो, याद रखो इस क्वेश्चन पे देखो रसारोहण क्या हो, इसकी क्रियाविधि के बारे में याद करो, ठीक, लगाओ पहले। माइक्रो देखो, टेक्स्ट्रॉस और ट्रेस क्रॉस, इन दोनों में बहुत ज़्यादा आता है। एक होता है ट्रेस और ट्रेसर होता है, एक माइक्रो माइक्रो तत्व, इन दोनों में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आपसे। और जल संवर्धन क्या होता है इसको याद करो, सक्रिय अवशोषण क्या होता है इसको याद करो, परासरण क्या होता है, विसरण क्या होता है इसको याद करो, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, ठीक है, जैविक बाद क्या होता है, बाष्पोत्सर्जन क्या होता है, दो खुले रंध्र और बंद रंध्र दो प्रकार के होते हैं, दोनों प्रकार के याद करो। एटीपी का निर्माण क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। फोर थ्री फोर चक्र, फोर ये क्या होता है, कार्बन कार्बन चक्र, इनको याद करो। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम 100% देखने को मिलेंगे, यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला जो मैं बता रहा हूँ। और देखिए वृद्धि पादप वृद्धि, पादप वृद्धि मतलब कि ग्रोथ हार्मोन कौन कौन से होते हैं, तो जिब्रेलिन्स और ऑक्सीलिन, इन इथाइलिन, इन तीनों को पढ़ लेना थोड़ा थोड़ा, लेकिन सबसे ज़्यादा जिब्रेलिन्स और ऑक्सी ऑक्सीजन को पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं इसको पढ़ लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन की संरचना को पढ़ेंगे। और पादप वसा का प्रकार गुण क्या होता है, ईसी, ईसी कोड क्या होता है, लिपिड का और वसा में लिपिड का महत्व और वसा में महत्व बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोएंजाइम को देखेंगे और एंजाइम को देखेंगे, नाम पद्धति, दो नाम पद्धति जो होता है नाम, नाम एंजाइम का वर्गीकरण वही आता है, ठीक है। उसके बाद डीएनए आरएनए में अंतर को पढ़ेंगे। ये तो सब कुछ पढ़े हुए हैं, आपको कोई दिक्कत ना है, बस एक बार देखना है, इसको देखना है। परासरण और परासरण दाब क्या होता है, परासरण पढ़ लेना, परासरण दाब भी पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, परासरण दाब को ही पढ़ लेना, ठीक है, परासरण दाब। और सी फोर, सी फोर चक्र मैंने ऊपर बता रखा है, ठीक है। अंतः अवशोषण क्या होता है, बिंदु स्रावण क्या होता है, इसको पढ़ लेना। मुंज की परिकल्पना मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ना है आपको। देखो ये वाला कैम चक्र क्या होता है, सी एम कैम चक्र, बहुत ज़्यादा इमर्सन प्रभाव मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे हम रेड ड्रॉप भी कहते हैं। रेड ड्रॉप के नाम से भी इमर्सन प्रभाव आता है, याद रखना। या तो आपसे रेड ड्रॉप पूछ लेगा या आपसे इमर्सन प्रभाव पूछेगा, आपको डरना नहीं है, ठीक है। नाइट्रोजन चक्र मैंने ऊपर भी बता चुका है। ये क्वेश्चन देखो, देखिए जो वनस्तीकरण क्या होता है इसको आप याद करेंगे। और प्रेत फिट सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है। जब मैंने डीएनए जब आरएनए में आपको अंतर बताया था तो वहीं आप डीएनए आरएनए जब पढ़ेंगे तो जेड डीएनए भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। प्रोएंजाइम पढ़ लेना एक, ठीक है। और सीड्स एंड डिबोन्स का कार्य क्या होता है, जीव प्रदीप्ति क्या होती है, ठीक है, कह सकते हैं जो सीड डरबंसी होती है उसके बारे में आपको लिखना है, उनके कार्यों के बारे में, ठीक है। और देखिए दीप्ति कालिता क्या होती है, दीप्ति कालिता को पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और क्रॉस चक्र मैंने ऊपर बता रखा है, क्रैब, क्रैब है क्या है, क्रेब्स चक्र है, ठीक है। क्रेब्स चक्र इस साइकिल को देख लेना है। और जीव अंक, देखिए बीज अंकुरण क्या होता है इसको पढ़ लेंगे, ग्लाइकोलाइसिस इसको पढ़ेंगे, ठीक है। ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है, बस इतना पढ़ लेना, इससे ज़्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं है। हो सके तो किण्वन पढ़ लेना, किण्वन क्या होता है, फॉर्मेशन क्या होता है, किण्वन, ठीक है। किण्वन को भी देख लेना, किण्वन जो क्रिया होती है उसको, बस इतना पढ़ लेना, क्योंकि यार थोड़ा सा इसमें थोड़ा आ, देखो यार मेहनत अच्छी होगी ना तो कहते हैं ना संघर्ष जितना अच्छा होता है फल उतना ही अच्छा होता है। श्वसन की क्रिया दो प्रकार की होती है, ऑक्सीजन शोषण, अनऑक्सीजन शोषण, ठीक है, ये ये भी पढ़ लेना। देखो जितनी हमारा संघर्ष इतना अधिक होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। तो जीतना है ना हमें, तो यार संघर्ष की चिंता मत करो कि हमें बहुत क्वेश्चन है, ऐसा कुछ नहीं मेरे दोस्त। पढ़ना अच्छा है तभी हम अच्छे नंबर ला सकते हैं। और कॉपी को भर के आना है, तुम्हें याद हो या ना हो क्वेश्चन को लिख के आना है, याद रखना इस बात को। नकल की वो मत करना, कभी पकड़े जाओ तो दिक्कत हो जाएगी, नकल कभी नहीं करना तुम लोगों को, ठीक है यार। हम संघर्ष से लड़ेंगे, ओके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू.